हरे कृष्णा। श्रीमद् भागवतम पंचम स्कंद अध्याय दो आज पढ़ रहे हैं। महाराज प्रियव्रत के विषय में हमने अध्याय एक में पढ़ा किस प्रकार स्वयंभू मनु के पुत्र प्रियव्रत तपस्या में रत थे, भगवत भक्ति में रत थे, लेकिन बड़ों के कहने पर ब्रह्मा जी, नारद मुनि, स्वयंभू मनु, भगवान शिव सभी के समझाने पर उन्होंने गृहस्थ जीवन अपनाया। राज्यकाल में बड़े बड़े कर्म किए जिससे संसार को उन्होंने कई वस्तुएं दी और उसके बाद उनको वैराग्य उत्पन्न हुआ, भगवत भक्ति में संलग्न हुए। उनके दस पुत्र जो प्रथम पत्नी से, उनमें से तीन संन्यास ग्रहण किए और बाकी सात को सात द्वीपों का राजा बनाया। उनमें से जो जम्बू द्वीप का राजा आग्निध्र, उनके विषय में अध्याय दो है, हम उसका पाठ करेंगे। अध्याय दो, महाराज अग्निध्र का चरित्र। अनिकेत प्रभु,
इस अध्याय में महाराज आग्निध्र के चरित्र का वर्णन किया गया है। जब महाराज प्रियव्रत आत्म साक्षात्कार के हेतु चले गए तो उनका पुत्र आग्निध्र उनकी आज्ञा अनुसार जम्बूद्वीप का शासक बना, जिसने इन, इसके निवासियों का पिता की भांति स्नेह के साथ पालन किया। एक बार महाराज आग्निध्र को पुत्र प्राप्त करने की इच्छा हुई, अतः वे मंदराचल की गुफा में तप करने के लिए प्रविष्ट हुए। उनकी इच्छा जानकर भगवान ब्रह्मा ने आग्निध्र की कुटी में पूर्व चित्ती नामक स्वर्ग की कन्या भेजी। वह अत्यंत आकर्षक वेश बनाकर विविध प्रकार के स्त्रियोचित हाव भावों के साथ उनके समक्ष आई। आग्निध्र स्वभावतः उससे आकर्षित हो उठे। उस कन्या की गति, हाव भाव, मुस्कान, मृदुवचन तथा चंचल चितवन उन्हें सम्मोहक लगी। आग्निध्र चापलूसी में पटु थे, अतः उन्होंने उस स्वर्ग कन्या को मोह लिया और वह भी उनके मृदु वचनों में आकर उन्हें पति रूप में स्वीकार करने को तैयार हो गई। स्वर्ग में अपने लोक लौटने से पूर्व उसने अनेक वर्षों तक आग्निध्र सहित राजसुख भोगा। उसके गर्भ से आग्निध्र के नौ पुत्र हुए, जिनके नाम नाभि, किमपुरुष, हरिवर्ष, इलावृत, रम्यक, हिरण्यमय, कुरु, भद्राश्व तथा केतुमाल थे। उन्होंने उन्हें नाम वाले क्रमशः उना, उनके नाम वाले क्रमशः नौ द्वीप प्रदान किए, किंतु आग्निध्र की इंद्रियां तुष्ट नहीं हुई थी। अतः वे जा अपनी नैसर्गिक पत्नी के विषय में सोचते रहते, इसलिए अगले जन्म में वे उसी के लोक में उत्पन्न हुए। आग्निध्र की मृत्यु के पश्चात उसके नौ पुत्रों ने मेरु की नौ पुत्रियों से विवाह कर लिया, जिनके नाम मेरु देवी, प्रतिरूपा, उग्रदंष्ट्री, लता, रम्या, श्यामा, नारी, भद्रा तथा देववीति थे। हरे कृष्ण।
ये प्रियव्रत महाराज के पुत्र आग्निध्र की स्थिति है, जो सात द्वीप उन्होंने बनाए थे प्रियव्रत महाराज ने अपने रथ से, उसमें मध्य मध्य का जो सबसे बीचों बीच का जो द्वीप था उसका नाम था जम्बू द्वीप। अभी हम ये आगे अध्यायों में विस्तार से पढ़ेंगे तो मैं उस एक्सप्लेनेशन में नहीं जा रहा हूँ। और उस जम्बू द्वीप के राजा अग्निद्र बने, जिनकी आगे नौ संतानें हुई। नाभि, किम पुरुष, हरिवर्ष, इलाव्रत, रम्यक, ये जो नाम बताए। तो उन्होंने जम्बू द्वीप को नौ हिस्सों में बांट दिया और इन्हीं के नाम पे उनका नाम रख दिया। जैसे इलाव्रत वर्ष में भारत वर्ष आता है, इलाव्रत ना हिरण्यमय, कुरु, उसके बाद नाभि, किम पुरुष वर्ष, तो ये सब जो नौ खंड में जम्बूद्वीप को बांटा गया था, तो ये नौ बच्चों को, उनकी संतानों को एक एक खंड को राज करने के लिए दिया। तो ये सब कथा इस अध्याय में हम लोग पढ़ने वाले हैं। श्लोक संख्या एक, मालती माता जी पढ़िए।
जी प्रभु जी, हरे कृष्णा। श्री सुखदेव गोस्वामी आगे बोले, अपने पिता महाराज प्रियव्रत के इस प्रकार आध्यात्मिक जीवन पथ अपनाने के लिए तपस्या में संलग्न हो जाने पर राजा अग्निद्र ने उनकी आज्ञा का पूरी तरह पालन किया और धार्मिक नियमों के अनुसार उन्होंने जम्मू द्वीप के वासियों को अपने ही पुत्रों के समान सुरक्षा प्रदान की।
तो ये ये स्थिति होती थी जब पुत्र लायक हो जाता था तो पिता पुत्र को राजा बना करके वन में चले जाते थे। उसी प्रकार महाराज प्रियव्रत ने जब वैराग्य प्राप्त किया, उनके पुत्र को जम्बूद्वीप का राजा बनाया। सुजाता माता जी।
महाराज आज्ञा ने अपने पिता महाराज प्रियव्रत की आज्ञा अनुसार धार्मिक नियमों का पालन करते हुए जम्बूद्वीप के निवासियों पर राज्य किया। आधुनिक समय के नास्तिकतावाद के सिद्धांत इन सिद्धांतों के बराबर विपरीत हैं। यहाँ पर यह स्पष्ट कहा गया है कि राजा नागरिकों की वैसी ही देखरेख करता था जिस प्रकार पिता अपने पुत्रों की करता है। यहाँ यह भी बताया गया है कि उसने नागरिकों पर किस प्रकार राज्य किया। धर्मावेक्षमाण अर्थात धार्मिक नियमों का दृढ़ता से पालन करते हुए राज्य किया। किसी किसी शासक के लिए यह आवश्यक है कि वह देखे कि उसकी प्रजा धार्मिक नियमों का कठोर पालन कर रही है। वैदिक धर्म के नियम वर्णाश्रम धर्म से प्रारंभ होते हैं। धर्म से तात्पर्य पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान द्वारा प्रदत्त नियमों से है। धर्म का प्रथम नियम है पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान द्वारा निर्दिष्ट चारों आश्रमों के कर्तव्यों का पालन करना। व्यक्तियों के गुणों तथा कर्मों के अनुसार समाज को पहले ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र में और फिर ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यासी में विभाजित किया जाना चाहिए। ये धार्मिक नियम है और राज्य के मुखिया राजा का यह कर्तव्य है कि वह देखे कि उसके नागरिक इनका दृढ़ता से पालन कर रहे हैं। उसे केवल कोरे अधिकारी के रूप में कर्तव्य नहीं करना चाहिए, वरन उसे पिता के तुल्य होना चाहिए, जो अपने पुत्रों का सदैव हितैषी होता है। ऐसा पिता इसका पूरा ध्यान रखता है कि उसके पुत्र अपना कर्तव्य पालन कर रहे हैं और कभी कभी वह उन्हें दंड भी देता है। उपयुक्त नियमों के विपरीत कलयुग में राष्ट्रपति तथा प्रधान शासकगण केवल कर संग्रह करने वाले हैं।
जिनकी इसकी तनिक भी परवाह नहीं रहती कि धार्मिक नियमों का पालन हो रहा है अथवा नहीं। सच तो यह है कि आज के प्रधान शासकगण सभी प्रकार के पापमय कार्यों का, विशेष रूप से व्यभिचार, मादक द्रव्य सेवन, पशुवध तथा द्यूत क्रीड़ा का सूत्रपात करते हैं। आजकल भारत में ये पाप कर्म स्पष्ट देखे जा सकते हैं। यद्यपि एक शताब्दी पूर्व ये चार दुर्गुण भारतीय परिवारों में पूर्णतया वर्जित है, किंतु अब प्रत्येक भारतीय परिवार में इनकी पैठ हो चुकी है, अतः वे धार्मिक नियमों का पालन नहीं कर पाते। प्राचीन राजाओं के नियम के विपरीत आधुनिक राज्य कर वसूलने के विज्ञापन में अधिक और नागरिकों के धार्मिक कल्याण के प्रति कम ध्यान देता है। अब राज्य धार्मिक नियमों के प्रति उदासीन है। श्रीमद् भागवतम की भविष्यवाणी है कि कलयुग में शासन द्वारा दस्यु धर्म चलाया जाएगा, जिसका अर्थ होता है चोरों और उचक्कों द्वारा शासन। आधुनिक राज्यों के कर्णधार चोर और उचक्के हैं जो नागरिकों की रक्षा करने की जगह उनको लूटते हैं। यद्यपि चोर तथा उचक्के कानून की अवहेलना करके लूटपाट लूटपाट करते हैं, किंतु इस कलयुग में कानून बनाने वाले स्वयं नागरिकों को लूटते हैं, जैसा कि श्रीमद् भागवतम में कहा गया है। एक अन्य भविष्यवाणी जिसे पूरा होना है वह यह है कि नागरिकों तथा शासन के पाप कर्मों से वर्षा दुर्लभ हो जाएगी। धीरे धीरे पूर्ण अनावृष्टि के कारण अन्न नहीं उत्पन्न होगा। लोगों को मांस तथा बीज खाना पड़ेगा और अनेक सद्वृत्ति वाले मनुष्य अपने अपने गृहों का त्याग कर देंगे, क्योंकि अकाल, कर तथा अनावृष्टि से वे अत्यधिक तंग हो उठेंगे। संसार को ऐसे विनाश से बचाने हेतु कृष्ण भावनामृत आंदोलन ही एकमात्र आशा है। यह समस्त मानव समाज के वास्तविक कल्याण हेतु अत्यंत वैज्ञानिक तथा प्रामाणिक आंदोलन है। हरे कृष्ण।
इस प्रकार यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब राजा नीतिज्ञ होते हैं, राजा थोड़े से स्ट्रिक्ट होते हैं, तो वो धर्म की स्थापना प्रजा में कर पाते हैं। और पिता तुल्य बोला है, पिता तुल्य के दो अर्थ हैं। पिता तुल्य मतलब पिता जैसा स्नेह भी देते हैं और दूसरा पिता की तरह शासन भी करते हैं। अगर प्रजा धर्म से दूर जा रही है तो ये राजा का कर्तव्य है कि उसको दोबारा से धर्म के पथ पर लाए। अब क्योंकि वोट प्राप्त करने के लिए, वोट लेने के लिए प्रजा को केवल अच्छी अच्छी सुविधाएं देने की बात होती है, शासन करने की तो बात ही नहीं है। तो प्रजा धीरे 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 अधर्म के पथ पर बढ़ती चली जा रही है और प्रजा भी ऐसे ही शासकों को चुनती है जो उनकी इंद्रिय तृप्ति में बड़ा बढ़ोतरी करे। तो दोनों ही एक दूसरे का शोषण करने के विषय में सोचते हैं, तो धर्म तो गर्त में जाना ही है। इसीलिए यहाँ पर बताया गया है कि शासक कैसा होना चाहिए, पिता तुल्य होना चाहिए। जैसे पिता अपने बच्चों को कभी गलत काम नहीं करने देता, उसी तरह धर्मपरायण राजा प्रजा का ध्यान रखते हैं। और ऐसे राजा के राज्य में प्रकृति सारी सुविधाएं देती है। हम लोग देखते हैं, चतुर्थ स्कंद में हमने पढ़ा था पृथु महाराज की कथा। पृथु महाराज जब राजा बने थे, उसके पहले राजा था वेण, और वेण के राज्य में कोई धर्म पालन तो था नहीं, चोर उचक्के सब बढ़ गए थे। तो पृथ्वी ने अनाज देना बंद कर दिया था।
यही प्रभुपाद यहाँ पर लिख रहे हैं तात्पर्य में कि अगर धर्मपरायण शासन नहीं चलेगा तो धीरे धीरे प्रकृति अपनी सुविधाएं देना बंद कर देगी। और फिर पृथु महाराज ने पृथ्वी को आश्वासन दिया था कि तुम चिंता मत करो, अब मैं राजा हूं, मैं सुनिश्चित करूंगा धर्म का पालन हो, तुम अपना काम करो, सारी सुविधाएं नागरिकों को दो। उनके बोलने पे सारी सुविधाएं पृथ्वी ने देना शुरू की। अभी धीरे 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 जैसे जैसे धर्म की ग्लानि होती जाएगी, वैसे वैसे पृथ्वी अपना उपादान देना कम करती चली जाएगी और यही कलयुग की बढ़ोतरी का सूचक होगा। गायत्री माता जी, श्लोक संख्या दो।
हरे कृष्णा। एक बार महाराज अग्निग्रह ने सुयोग्य पुत्र, पुत्र प्राप्त करने की तथा पितृलोक पितृलोक का निवासी बनने की कामना से भौतिक सृष्टि के स्वामी ब्रह्मा की आराधना की। वे मंदराचल की घाटी में गए, जहाँ स्वर्ग लोक की सुंदरिया विहार करने आती है। वहां उन्होंने वाटिका से फूल तथा अन्य आवश्यक सामग्री एकत्र की और फिर कठिन तप तथा उपासना में लग गए।
तो महाराज अग्निद्र को ये आ, ये विचार आया कि उनको भी संतान होनी चाहिए। और पहले जब इस तरह विचार आते थे तो तपस्या करते थे, क्योंकि तपस्या के बल से जो आशीर्वाद प्राप्त होगा तो एक सुपुत्र प्राप्त होगा। अभी वो वो गर्भाधान संस्कार या वो तपस्या या वो तप नहीं है, इसलिए कुपुत्र प्राप्त होते हैं। तात्पर्य जय माता जी।
तात्पर्य, राजा पितृलोक काम अर्थात पितृलोक में जाने का इच्छुक हो गए। पितृलोक का उल्लेख श्रीमद् भगवत गीता में हुआ है, यान्ति देवव्रता देवान पितरन यान्ति पितृव्रता। इस लोक में जाने के लिए उत्तम पुत्र होना चाहिए, जो भगवान श्री विष्णु को भेंट चढ़ाने के पश्चात जो कुछ बचे उसे अपने पितरों पूर्वजों को चढ़ाए। श्राद्ध संस्कार का उद्देश्य पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री विष्णु को प्रसन्न करना है, जिससे उनके प्रसन्न होने के पश्चात जो प्रसाद बचे उसे पितरों को दिया जा सके, जिससे वे सुखी हों। पितृलोक के निवासी प्रायः कर्मकांडी होते हैं और अपने पुण्य कर्मों के कारण वहां भेजे गए होते हैं। वे वहां तब तक रह सकते हैं जब तक उनके वंशज उन्हें विष्णु प्रसाद भेंट नहीं भेंट करते हैं। किंतु पितृलोक के प्रत्येक जीव को पुण्य कर्मों के फलों के क्षय होने पर इस पृथ्वी पर वापस आना पड़ता है, जैसा कि श्रीमद् भगवत गीता की पुष्टि में पुष्टि की गई है, क्षीणे पुण्य मृत्युलोकम विशंति। जो पुरुष पुण्य कर्म करते हैं वे स्वर्ग भेजे जाते हैं, किंतु जब उनके पुण्य कर्मों का प्रभाव समाप्त हो जाता है तो वे पुनः पृथ्वी पर वापस भेज दिए जाते हैं। क्योंकि महाराज प्रियव्रत महान भक्त थे, अतः उन्हें एक ऐसा पुत्र किस प्रकार उत्पन्न हुआ होगा जो पितृलोक भेजे जाने का कामी हो। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, पितरन यान्ति पितृव्रता। जो व्यक्ति पितृलोक जाना चाहते हैं उन्हें वहां भेज दिया जाता है। इसी प्रकार यान्ति मद्या जिनो अपि माम, जो पुरुष आध्यात्मिक ग्रहों को अर्थात वैकुंठ लोक को जाना चाहते हैं वे वहां भी भेजे जा सकते हैं।
चूँकि महाराज अग्निग्र आग्नीध्र एक वैष्णव पुत्र थे, अतः उन्हें वैकुंठ लोक जाने की कामना करनी चाहिए थी, तो फिर वे पितृलोक में क्यों जाना चाहते थे? इसके उत्तर में श्रीमद् भागवतम में एक टीकाकार गोस्वामी गिरधर की टिप्पणी है कि महाराज आग्नीध्र उस समय उत्पन्न हुए थे जब महाराज प्रियवंत प्रियव्रत अत्यंत कामासक्त थे। इसे तथ्य के रूप में ग्रहण किया जा सकता है, क्योंकि गर्भाधान के समय जैसी मनोवृत्ति होती है उसी के अनुसार पुत्र उत्पन्न होते हैं। अतः वैदिक प्रणाली के अनुसार पुत्रोत्पत्ति के पूर्व गर्भाधान संस्कार किया जाता है। इस संस्कार से पिता की मनोवृत्ति ऐसी हो जाती है कि जब वह अपनी पत्नी के गर्भ में वीर्य स्थापित करता है तो उसे एक ऐसा पुत्र प्राप्त होता है जिसका मन भक्ति में ओतप्रोत हो। किंतु वर्तमान काल में ऐसा गर्भाधान संस्कार नहीं होता। अतः जब पुरुषों में काम वासना रहती है तभी संतान उत्पन्न होती है। विशेष रूप से इस कलयुग में कोई गर्भाधान संस्कार नहीं रह गया। प्रत्येक व्यक्ति अपनी पत्नी के साथ कुत्ते और बिल्लियों की भांति संभोग करता है। अतः वैदिक आदेशों के अनुसार इस युग के सभी व्यक्ति प्रायः शूद्र कोटि के हैं। निसंदेह पितृलोक में भेजे जाने की कामना के पीछे महाराज आग्नीध्र की मनोवृत्ति शूद्र की सी नहीं थी, वे क्षत्रिय थे। महाराज आग्नीध्र की इच्छा थी कि वे पितृलोक जाएं, इसीलिए उन्हें पत्नी की आवश्यकता हुई, क्योंकि पितृलोक के इच्छुक पुरुष को अपने पीछे उत्तम पुत्र छोड़ जाना चाहिए, जो प्रति वर्ष भगवान विष्णु से प्रसाद या पिंड उसे प्रदान करता रहे। उत्तम पुत्र पाने के लिए ही महाराज आग्नीध्र ने देवकुल की पत्नी चाहिए थी। अतः वे ब्रह्मा के आराधन हेतु मंदराचल चले गए, जहाँ सामान्य रूप से देवों की स्त्रियां आती हैं। श्रीमद् भगवत गीता में कहा गया है, काक्षांतः कर्माणाम सिद्धिम यजंत यह देवता। जो भौतिकवादी इस भौतिक जगत, इस भौतिक संसार में शीघ्र फल चाहते हैं, वे देवताओं की पूजा करते हैं। इसकी पुष्टि श्रीमद् भागवतम से भी होती है। श्री ऐश्वर्य प्रजे स्वः, जो पुरुष सुंदर पत्नी, प्रचुर धन और अनेक पुत्रों की कामना करते हैं, वे देवताओं की पूजा करते हैं। किंतु बुद्धिमान भक्त सुंदर पत्नी, भौतिक ऐश्वर्य और संतानों के रूप में इस भौतिक जगत के सुखों में उलझने की जगह तत्काल भगवान के धाम को वापस जाने की इच्छा करता है। इस प्रकार वह भगवान श्री विष्णु की उपासना करता है।
इसीलिए ये बड़ा वैज्ञानिक है। माता पिता की चेतना जैसी होगी वैसे ही पुत्र पुत्री होंगे। इसीलिए हम लोग कई बार देखते हैं कि परिवार में उपद्रवी बच्चे या नास्तिक बच्चे कैसे होते हैं, क्योंकि माता पिता की चेतना जब पुत्र प्राप्ति के समय पर उनकी चेतना कलुषित थी, उस कारण से उस तरह की जीवात्मा को उन्होंने आकर्षण किया गर्भ में। अगर चेतना शुद्ध होगी तो भक्त जैसे, प्रहलाद जैसे, ध्रुव महाराज जैसे ऐसे बच्चे उनके घर में होंगे। तो यहाँ पर बताया प्रियव्रत महाराज ने जब इनको जन्म दिया उस समय पर उनकी वासना के कारण इनका जन्म हुआ, तो इनके अंदर भी वासनाएं आई। और इनके अंदर क्या वासना थी कि ये जाना चाहते थे पितृलोक पर। वंदना माता जी।
हरे कृष्णा। इस ब्रह्मांड के सर्वशक्तिमान तथा आदि पुरुष भगवान ब्रह्मा ने राजा अनिग्रह की अभिलाषा जानकर अपनी सभा की श्रेष्ठ अप्सरा को, जिसका नाम पूर्वचित्ति था, चुनकर राजा के पास भेजा। हरे कृष्णा।
तो अब इनकी इच्छा थी कि ये विवाह करें और एक अच्छा पुत्र हो जिसके माध्यम से ये जाएं पितृलोक में। तो ब्रह्मा जी ने इनकी इच्छा जान करके, इनकी तपस्या देख करके पूर्वचित्ती नाम की अप्सरा को भेजा। रेखा माता जी।
इस श्लोक में भगवान आदि पुरुष शब्द महत्वपूर्ण है। भगवान श्री कृष्ण ही आदि पुरुष हैं। गोविंद आदि पुरुषम तमहं भजामि। भगवान श्री कृष्ण आदि पुरुष हैं। भगवत गीता में अर्जुन ने उन्हें पुरुषम आदम कहकर संबोधित किया है। वे भगवान कहे जाते हैं, किंतु इस श्लोक में ब्रह्मा को भगवान आदि पुरुष कहा गया है। भगवान कहने का कारण यह है कि वे भगवान का पूर्ण प्रतिनिधित्व करते हैं और इस ब्रह्मांड के प्रथम जीव हैं। ब्रह्मा जी महाराज आग्नीध्र की अभिलाषा जान गए, क्योंकि वे भगवान विष्णु के समान ही शक्तिमान हैं। जिस प्रकार परमात्मा पद पर स्थित भगवान विष्णु जीवात्मा की अभिलाषा को जान लेते हैं, उसी प्रकार से ब्रह्मा जी भी जान लेते हैं, क्योंकि विष्णु उन्हें सूचित करने के माध्यम है। जैसा कि श्रीमद् भागवत में कहा गया है, तेने ब्रह्मा हृदय आदि कवि। भगवान विष्णु अपने मन की प्रत्येक बात ब्रह्मा को बता देते हैं। क्योंकि महाराज अग्निध्र ने ब्रह्मा जी की विशेष आराधना की, अतः वे उन पर परम प्रसन्न हुए और उनको संतुष्ट करने के लिए उन्हें पूर्वचित्ती अप्सरा भेज दी। हरे कृष्ण।
तो यहाँ पर आ, एक ट्रांसलेशन में गड़बड़ है। यहाँ पर बता रहे हैं भगवान विष्णु अपने मन की प्रत्येक बात ब्रह्मा को बता देते हैं, ये गलत है। प्रभुपाद इंग्लिश में लिखे हैं कि भगवान विष्णु ब्रह्मा जी को सब कुछ हृदय के माध्यम से बता देते हैं। तेने ब्रह्मा हृदय आदि का वह मतलब ब्रह्मा जी के हृदय में भगवान विष्णु जो कुछ उनको ज्ञान देना है हृदय के माध्यम से बता देते हैं। तो थोड़ा सा ट्रांसलेशन में गड़बड़ है, क्योंकि भगवान विष्णु अपने मन की सारी बात कैसे किसी को बताएंगे, ये तो भगवान के लिए जानना मुश्किल है। तो ये थोड़ा सा अंतर है। तो जो भी हो, यहाँ पर जो बताया है भगवान आदि पुरुष है, ये ब्रह्मा जी के लिए इस्तेमाल हुआ है। इससे एक शिक्षा और मिलती है कि जब तक हम आचार्यों की अनुवाद नहीं पढ़ते हैं, केवल संस्कृत जानने से भागवत नहीं पढ़ पाएंगे, क्योंकि कहाँ पर कौन से शब्द का क्या मतलब है ये केवल आचार्य लोग हमको बता पाते हैं। अब यहाँ भगवान आदि पुरुष पढ़ के लगेगा हाँ भगवान ने अप्सरा भेज दी, भगवान ने अप्सरा नहीं भेजी। यहाँ पर आदि पुरुष मतलब ये भौतिक संसार का प्रथम जीव ब्रह्मा, तो ब्रह्मा जी के विषय में बात हो रही है। और भगवान कैसे ब्रह्मा जी से ऊपर हैं, तो प्रथम श्लोक में बताया कि जिन्होंने ब्रह्मा जी को भी ज्ञान दिया वो भगवान वासुदेव हैं। तो इस तरह शास्त्रों में कई बार एक शब्द के कई मतलब होते हैं और वैष्णव आचार्यों की टीका जब हम पढ़ते हैं तभी हमको उनका ठीक मतलब समझ में आता है।
अनुवाद। रोहित प्रभु पढ़ो, गायत्री माता जी के पीछे रोहित प्रभु अनुवाद पढ़ो।
पढ़ पढ़। ब्रह्मा।
श्री ब्रह्मा द्वारा भेजी गई अप्सरा उस उपवन के निकट विचरने लगी, जहाँ राजा ध्यान में लगकर आराधना कर रहे थे। वह उपवन सघन वृक्षों तथा स्वर्णिम लताओं के कारण अत्यंत रमणीय था। वहाँ स्थल पर मयूर जैसे अनेक पक्षियों के जोड़े और सरोवर में बत्तख तथा हंस सुमधुर सुमधुर कूजन कर रहे थे। इस प्रकार वह उपवन वृक्षों, निर्मल जल, कमल पुष्प तथा सुमधुर कूजन करते विविध पक्षियों के कारण अत्यंत सुंदर लग रहा था।
तो इस प्रकार एक उपवन में जहाँ पर महाराज अग्निद्र थे, तो उन्होंने पूर्वचित्ती अप्सरा को भेजा। मनीषा माता जी नेक्स्ट।
हरे कृष्णा। जो ही अत्यंत मनोहर गति तथा हाव भाव से युक्त पूर्वचित उस पथ से निकली तो प्रत्येक पग पर उसके चरण नुपुरों की झंकार निकलने लगी। यद्यपि राजकुमार अग्निद्र अर्धखुले नेत्रों से योग साध कर योग साध कर इंद्रियों को वश में कर रहे थे, किंतु अपने कमल सुदर्शन नेत्रों से वे उसे देख सकते थे। तभी उन्हें उसके कंगन की मधुर झंकार सुनाई दी। उन्होंने अपने नेत्रों को कुछ और खोला तो देखा कि वह उनके बिल्कुल निकट थी।
तो कई साधु संतों की तपस्या भंग इस तरह होती है जब ध्वनि के माध्यम से वो विचलित हो जाते हैं। आँखें व्यक्ति बंद कर सकता है, जिह्वा बंद कर सकता है, लेकिन कान कैसे बंद करे? इसीलिए शब्द बड़ा महत्वपूर्ण है। हम लोग जब हरिनाम का जप करते हैं, ये कानों को सर्वप्रथम भगवान का अनुभूति होती है, क्योंकि कान के माध्यम से, श्रुति के माध्यम से भगवान हमारे हृदय में प्रवेश करते हैं। इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण है ध्यान पूर्वक जप करना। अगर हम सुनेंगे नहीं अपने जप को, तो ये इंद्री कभी भी वश में नहीं आएगी और बाद में कभी भी हमें माया के प्रति आकर्षित कर सकती है। तो इसलिए अपने जप को स्पष्ट बोल करके स्पष्ट सुनना चाहिए, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। तात्पर्य अमित प्रभु।
तात्पर्य, ऐसा कहा जाता है कि योगी जन सदैव अपने हृदय में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का ध्यान करते रहते हैं। ध्यानव अस्ति तदगतेन मनसा पश्यन्ति यम योगिनः। विस्मय इंद्रिय के वश में करने वाले योगी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का नित्य दर्शन करते हैं। जैसा कि श्रीमद् भगवद गीता में कहा गया है, योगियों को संप्रेक्ष्य नासिकाग्रम अर्थात अर्ध खुले नेत्रों से साधना करनी चाहिए। यदि नेत्र पूर्ण रूप से बंद रहेंगे तो नींद आ सकती है, किंतु कुछ नामधारी योगी अपने नेत्रों को बंद करके ध्यान धारण करते हैं। यह योग की फैशन परस्त विधि है, किंतु हमने ऐसे योगियों का ध्यान के समय सोते तथा खराटे लेते सुना है। यह योग की विधि नहीं है। वास्तविक योग साधने के लिए नेत्रों को अधखुला रखते हुए नासिका के अगले भाग को देखना चाहिए। यद्यपि महाराज प्रियव्रत के पुत्र आग्निध्र योगाभ्यास कर रहे थे और अपनी इंद्रियों के वश में करने के लिए प्रयास कर रहे थे, किंतु पूर्व चित्ती के नुपुरों की झंकार से उनका ध्यान टूट गया। योग इंद्रिय संयम, वास्तविक योग का अर्थ है इंद्रियों का नियंत्रण। मनुष्य को इंद्रियों को वश में करने के लिए योगाभ्यास करना चाहिए, किंतु भक्त अपनी शुद्ध इंद्रियों से ईश्वर की सेवा से तत्पर, ईश्वर की सेवा में तत्पर रहता है, अतः उसका ध्यान भंग नहीं हो सकता। ऋषिकेन ऋषिकेश सेवनम, अतः श्रील प्रबोधानंद सरस्वती ने कहा है, दोदोतेन्द्रिय काल सर्पपटली प्रोत्खात तृष्टायते, चैतन्य चंद्रा चंद्रामृत। निसंदेह योगाभ्यास उपयोगी है क्योंकि इसमें विषधर तुल्य इंद्रियां वशीभूत होती हैं, किंतु जब कोई अपनी समस्त इंद्रियों को ईश्वर की सेवा में लगाकर भक्ति में सेवा में संलग्न होता है तो इंद्रियों की विषैलापन पूर्णतया दूर हो जाता है। यह व्याख्या की जाती है कि सर्प सर्प अपने विषदंतों के कारण डरावना होता है, किंतु यदि उसके दांतों को तोड़ दिया जाए तो सर्प भले ही देखने में डरावना लगे, किंतु घातक नहीं होता। अतः भक्तों के समक्ष भले ही हाव भाव तथा सुललित भाव भंगिमा करने वाली सैकड़ों हजारों सुंदरियां क्यों न उपस्थित हो जाए, वे मोहित नहीं होते, जबकि सामान्य योगी ऐसी सुंदरियों के विपक्ष हो जाते हैं। यहाँ तक कि सिद्ध योगी विश्वामित्र ने मेनका से संभोग करने के लिए अपना योग भंग किया और उससे शकुंतला उत्पन्न हुई। अतः योग का अभ्यास इंद्रियों को वश में करने में पूर्ण समर्थ नहीं है। अन्य उदाहरण राजकुमार आग्निध्र का है, जिसका ध्यान पूर्वचित्ती नामक अप्सरा के नुपुरों की मधुर झंकार से टूट गया। जिस प्रकार विश्वामित्र मुनि का ध्यान मेनका के चूड़ियों की खनक से टूट गया था, उसी प्रकार राजा आग्निध्र ने पूर्व चित्ती की चूड़ियों की खनक सुनकर उसी क्षण अपनी आंखें खोली और उसके चलते समय उसकी सुंदर गति को देखा। राजकुमार भी स्वयं अत्यंत सुंदर थे, जैसा कि यहाँ वर्णित है। उनके नेत्र कमल की कली के समान थे। जैसे उन्होंने अपने कमल समान नेत्र खोले, वे तुरंत देख सके कि अप्सरा उनके निकट ही उपस्थित है। कृष्ण।
जैसे श्रील सचिनंदन महाराज एक उदाहरण देते हैं कि अगर आप किसी होटल में जाएं <clears throat> और होटल में पांच कमरे हैं, पांचों भरे हुए हैं, तो वो होटल वाला व्यक्ति आपको कमरा नहीं दे पाएगा क्योंकि पहले से ही पांचों कमरे भरे हुए हैं। उसी तरह हमारी इंद्रियां हैं। हमारी इंद्रियां यदि भगवान की सेवा में पहले से ही लगी हों तो चाहे पूर्व चित्ती आए, चाहे मेनका आए, चाहे कोई भी प्रलोभन आए, वो कभी भी जीवात्मा को प्रलोभित नहीं कर पाएंगे। समस्या क्या है? क्योंकि इंद्रियां भगवान की सेवा में नहीं लगी होती हैं, इसीलिए माया के आकर्षण जीव को प्रलोभित कर लेते हैं। आशा माता जी।
वह अप्सरा सुंदर तथा आकर्षक फूलों को मधुमक्खी के समान सूंघ रही थी। वह अपनी चपल गति, लज्जा, विनय, चितवन तथा मुखारविंद से निकलने वाले मधुर ध्वनि और अपने अंगों की गति से मनुष्यों तथा देवताओं के मन तथा ध्यान को आकर्षित करने वाली थी। इन समस्त गुणों के कारण उसने मनुष्यों के मनों में कुसुम धनुषधारी कामदेव के स्वागर्थार्थ कानों के मार्ग खोल दिए थे। जब वह बोलती तो उसके मुखारबिंद से अमृत झरता था। उसके श्वास लेने पर श्वास का स्वाद लेने के लिए भौरे मंदांत होकर उसके कमलवत नेत्रों के चारों ओर मंडराने लगते। इन भौरों से विचलित होकर वह जल्दी जल्दी चलने का प्रयत्न करने लगी, किंतु जल्दी चलने के लिए पैर उठाते ही उसके केश और उसकी करधनी तथा उसके जल कल कलश तुल्य स्तन इस प्रकार गति कर रहे थे, जिससे वह अत्यंत मनोहर एवं आकर्षक लग रही थी। वास्तव में ऐसा प्रतीत होता था मानो वह अत्यंत बलशाली कामदेव के लिए प्रवेश मार्ग बना रही हो। अतः राजकुमार उसे देखकर पूर्णतया वशीभूत हो गया और उसे इस प्रकार बोला।
तो ये भौतिक संसार में ये व्यवस्था ब्रह्मा जी ने करके रखी है कि हर जीव के लिए एक कोई कोई जीवात्मा आकर्षित लगने लगता है। एक पुरुष के लिए एक स्त्री, स्त्री के लिए एक पुरुष, और ये सब योनियों में है, जानवरों में भी है। एक बकरा एक बकरी को देखता है तो बकरी उसको पूर्व चित्ती जैसी दिखती होगी, जैसा यहाँ वर्णन है। तो ऐसे ही आकर्षण दोनों के बीच में रहता है, जैसा यहाँ वर्णन है। तात्पर्य अंकित प्रभु।
हरे कृष्ण तात्पर्य, इस श्लोक में अत्यंत सुंदर ढंग से यह वर्णन किया गया है कि किसी सुंदर स्त्री की गति तथा हाव भाव उसके केश तथा उसके स्तनों, नितंबों और अन्य अंगों की रचना न केवल पुरुषों के मन को, वरन देवताओं के मन को भी किस प्रकार मोह लेती है। दिविज तथा मनुष्य शब्द विशेष रूप से यह पुष्टि करते हैं कि स्त्रियों के संकेतों का आकर्षण न केवल इस लोक के प्राणियों को, वरन स्वर्ग लोक के प्राणियों को भी मोहने वाला है। कहा जाता है कि स्वर्ग लोक का जीवन स्तर मर्त लोक के जीवन स्तर से कई हज़ार गुना उच्च है। अतः वहाँ के सुंदर स्त्रियों का शरीर पृथ्वी पर रहने वाली स्त्रियों के शरीर से हज़ारों गुना अधिक लुभावना होता है। सृष्टिकर्ता ने स्त्रियों को इस प्रकार निर्मित किया है कि उनकी मधुर ध्वनि, चाल और उनके नितंबों, ऊर्जों और अन्य अंगों का मनोहर रूप न केवल पृथ्वी पर न के वरन स्वर्ग के पुरुष को आकर्षित करता है और उनमें काम भाव जागृत हो उठता है। जब कोई पुरुष कामदेव अथवा स्त्री सौंदर्य के वशीभूत होता है तो वह पत्थर के तुल्य जड़ हो जाता है। स्त्रियों के अंग चालन से मोहित होकर पुरुष सभी पुरुष इसी भौतिक संसार में रहना चाहता है। इस प्रकार स्त्री के सुंदर दर्शन तथा गति मात्र से वह वैकुंठ लोक नहीं जा पाता। इसीलिए श्री चैतन्य महाप्रभु ने समस्त भक्तों को सुंदरियों के आकर्षण एवं भौतिकवादी सभ्यता से दूर रहने के लिए सचेत किया है। उन्होंने प्रतापरूप महाराज को मिलने से भी इनकार कर दिया था, क्योंकि वह संसार में, क्योंकि वह इस संसार में वे अत्यंत ऐश्वर्यवान व्यक्ति थे। इस संबंध में श्री चैतन्य महाप्रभु का कहना है, निष्ठि कंचनस्य भगवत भजो नमुखस्य, जो ईश्वर की भक्ति में लीन है और श्री भगवान के धाम वापस जाना चाहता है, उन्हें स्त्रियों के सुंदर हाव भाव से तथा अत्यंत धनी पुरुष के दर्शन से दूर ही रहना चाहिए। निष्किमत्कस्य भगवत भजनोमुखस्य पारम परम जीगुम मोष भव सागरस्य संदर्शनम विषयणाम अथ योषिता च हा हंत हंत विष भक्षणो अस्प्यास साधु। अहो, जो इस संसार सागर को तारना चाहता है और श्री भगवान के निष्काम तथा दिव्य प्रभु भक्ति में लगा हुआ है, उसके लिए इंद्र भोग में लिप्त भौतिकवादी पुरुष या ऐसे ही स्त्री का दर्शन स्वेच्छा से विषपान करने से भी जघन्य है। अतः जो श्री भगवान के धाम को वापस जाने के विषय में गंभीर है, उसे चाहिए कि वह स्त्री के आकर्षण अंगों तथा धनी पुरुष की संपत्ति के विषय में तनिक भी चिंतन न करे। ऐसा चिंतन करने से मनुष्य के आध्यात्मिक जीवन की प्रगति रुक जाती है। किंतु यदि भक्त एक बार श्री कृष्ण भावनामृत में स्थित हो गया तो ये आकर्षण उसके मन को क्षुब्ध नहीं कर सकते। हरे कृष्ण।
तो स्त्रियों के लिए पुरुष के अंदर का सामर्थ्य, उनकी शक्ति, उनका धन, उनका सामर्थ्य, उनका प्रभाव, उनकी कीर्ति, ये सब आकर्षण का बिंदु होती है। और पुरुष के लिए स्त्री की सुंदरता आकर्षण का बिंदु होती है। तो ये दोनों ही माया में फंसने के लिए ये जाल होते हैं। जिनको वास्तव में भगवान का निष्किंचन भजन करना है, जिनको भगवत प्राप्ति करनी है, ऐसे आकर्षणों से मुक्त होकर के भगवान से आकर्षित होने के लिए प्रयास करना चाहिए। क्वाताम क्वाताम चिकर्षसि च किं मुनिवर्य शैले मायासि कापि भगवत् परदेवताया विज्ये बिभर्षि धनु धनुषि सुहृदात्मनोर्थे किं वा मृगान् मृगयसे विपिने प्रमत्तान्। मंजू माता जी।
राजकुमार ने भूल से अप्सरा को संबोधित किया कि हे मुनिवर, तुम कौन हो? इस पर्वत पर क्यों आए हो और क्या करना चाहते हो? क्या तुम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की कोई माया हो? तुम बिना डोरी वाले इन दो धनुषों को क्यों धारण किए हो? क्या इससे तुम्हारा कोई प्रयोजन है या अपने मित्र के लिए इन्हें धारण किए हो? संभवतः तुम इसे इस वन के मतवाले पागल पशुओं को मारने हेतु धारण किए हो। हरे कृष्ण।
तो सर्वप्रथम कानों से ध्वनि सुनी, फिर आँखों से दर्शन किया, अब ध्वनि अपने मुख से संबोधन कर रहे हैं। तो इसी तरह एक इंद्रिय फिसलती है, फिर सारी इंद्रियाँ फिसलती चली जाती हैं। इसलिए एक एक इंद्रिय को संयमित करना ज़रूरी है। जिह्वा से प्रसाद लें, भगवान का नाम लें, आँखों से दर्शन करें। जैसे हम अम्बरीश महाराज के चरित्र देखते हैं, सारी मन और इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाया, या ठीक उसके विपरीत अभी सारी इंद्रियों को अपनी काम वासनाओं के प्रति प्रेरित कर रहे हैं। आरती माता जी।
तात्पर्य, वन में कठिन तपस्या करते हुए महाराज आग्निग्र ब्रह्मा द्वारा भेजी गई पूर्व चित्ती की भंगिमाओं से मोहित हो गए। जैसा कि श्रीमद् भगवत गीता में कहा गया है, कामैस तैस तैरहत ज्ञानः। जब मनुष्य कामातुर हो जाता है तब वह अपनी बुद्धि गंवा बैठता है। अतः बुद्धि खोने के पश्चात महाराज आग्निग्र स्त्री तथा पुरुष में अंतर नहीं कर पाए। उन्होंने उसे भूल से मुनिपुत्र समझ लिया, उसे मुनिवर कहकर संबोधित किया, किंतु उसकी सुंदरता के कारण उन्हें विश्वास नहीं हो पाया कि वह किशोर है। अतः उन्होंने उसके अंगों को ध्यान से देखना प्रारंभ किया। सर्वप्रथम भौहें दिखाई पड़ी, जिनको देखकर उन्हें भ्रम हुआ कि कहीं वह पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की माया तो नहीं है। इसके लिए भगवत पर देवताया शब्द का प्रयोग हुआ है। देवता अर्थात देवतागण इस भौतिक जगत से संबंधित है, किंतु पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण इस भौतिक जगत से सदैव परे हैं, अतः पर देवता कहलाते हैं। यह भौतिक जगत माया के द्वारा सृजित है, क्योंकि पर देवता पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के आदेश के अनुसार इसका सृजन होता है। जैसा कि श्रीमद् भगवत गीता में पुष्टि की गई है, मयाध्यक्ष अध्यक्षेण प्रकृत सूयते सचराचरम। इस भौतिक जगत की सृष्टि की परम नियंता माया नहीं है, माया भगवान श्री कृष्ण की ओर से काम करती है। पूर्व चित्ती की भौहें इतनी सुंदर थी कि महाराज आग्निग्र ने उसकी तुलना डोरी विहीन धनुष से की। इसलिए उन्होंने पूछा कि वे उसके अपने प्रयोजन के लिए थे अथवा किसी अन्य के लिए नहीं। उसकी भौहें वन के पशुओं को मारने के लिए प्रयुक्त धनुषों जैसी थी। यह भौतिक जगत वन के तुल्य है और इसके निवासी वन के पशुओं यथा हिरन तथा बाघ जैसे हैं, जिनका शिकार किया जाता है। सुंदर स्त्री की भौहें ही उन्हें मारने वाली है। स्त्री की सुंदरता से मोहित होकर संसार के सभी मनुष्य बिना डोरी वाले धनुष से मार दिए जाते हैं, किंतु कोई यह नहीं देख पाता कि माया उन्हें किस प्रकार मारती है। यह तथ्य है कि वे मारे जाते हैं। भूत्वा भूत्वा प्रलीयते। अपनी तपस्या से महाराज आग्निग्र जान सके कि पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के आदेश से माया किस प्रकार कार्य करती है। प्रमत्तान शब्द भी महत्वपूर्ण है। प्रमत्त का अर्थ है ऐसा व्यक्ति जो अपनी इंद्रियों को वश में नहीं कर पाता। समस्त संसार ऐसे ही प्रमत्त या विमूढ़ व्यक्तियों द्वारा शोषित हो रहा है। अतः प्रहलाद महाराज ने कहा है, सोचे ततो विमुख चेतस इंद्रियार्थ माया सुखाय भर मुदवहतो विमूढ़।
वे क्षणिक भौतिक सुख के लिए विषयों में सड़ते रहते हैं और इंद्रिय सुख के लिए ही दिन रात परिश्रम करते हुए जीवन नष्ट कर रहे हैं। उन्हें ईश्वर से किसी प्रकार का लगाव नहीं रहता। मैं उन्हीं के लिए शोक मग्न हूँ और उन्हें माया के चुंगल से मुक्त करने की विभिन्न युक्तियां सोच रहा हूँ। शास्त्रों में इंद्रिय तुष्टि के लिए कर्म करने वाले कर्मियों को प्रमत्त, विमुक्त तथा विमूढ़ कहा गया है। ये माया के द्वारा मारे जाते हैं, किंतु जो अप्रमत्त तथा धीर हैं वे भली भांति जानते हैं कि मनुष्य का मुख्य कर्तव्य परम पुरुष की सेवा करना है। जो प्रमत्त है उन्हें अपने अदृश्य धनुष बाण से मारने के लिए माया सदैव तत्पर रहती है। महाराज आग्निग्र ने पूर्व चित्ती से इस सब के बारे में पूछा।
इस प्रकार यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पूर्वचित्ती के केवल दृष्टि मात्र से आग्निद्र महाराज प्रभावित हो गए और वो बोल रहे हैं कि आपकी बोहें धनुष के दो टुकड़ों के समान है और आप इनको लेकर के घूम रहे हो पशुओं का वध करने के लिए। तो यहाँ पर यद्यपि स्त्री की गति के बारे में बताया, लेकिन स्त्रियों के लिए पुरुष माया है, पुरुष के लिए स्त्री माया है, ये दोनों ही एक दूसरे के लिए माया है। मुख्य बात यह है कि हमारा आकर्षण भौतिक वस्तुओं से हटके भगवान पे लगे, ये मुख्य बात है। हम लोग देखते हैं कि कई बार ऐसा सजेशन भी दिया जाता है, जिनको बहुत काम वासना है उनको माताओं की आंखों में नहीं देखना चाहिए, उनकी बहों पे नहीं देखना चाहिए, और उसी तरह माताओं को भी पुरुषों की आंखों में बहों में नहीं देखना चाहिए। सामान्य शिष्टाचार इस तरह है कि नीचे देख करके बात की जाए। और यदि किसी को बहुत काम वासनाएं हैं तो उनको जाना चाहिए, मदन मोहन की आंखों में देखना चाहिए, उनकी बोहों पे देखना चाहिए। जो मदन मोहन की स्वर्णिम बोहें हैं उनको दर्शन करने से, उनके ऊपर ध्यान केंद्रित करने से काम वासनाएं पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाएंगी। तो इस प्रकार आग्निद्र महाराज पूर्व चित्ती के विषय में बहुत कुछ जानकारी दी है, हमारे लिए शिक्षा है, आगे कल पढ़ेंगे। हरे कृष्ण। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्री प्रभुपाद। किसी का प्रश्न है? यस, सुजाता माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी, मैं पहले तो ये शेयर करना चाहूंगी कि आज हमने एक तात्पर्य में पढ़ा, वो हम मुझे एक न्यूज में अभी दिखाई दिया कि लोगों के पास अनावृष्टि के कारण मांस भक्षण करना पड़ेगा। तो नामीबिया पे, नामीबिया में मैंने अभी पढ़ा कि एक लार्ज स्केल पर स्लॉटर होने वाला है वाइल्ड एनिमल्स का काफी सारा। तो प्रभु जी इतना दुखद है मेरे लिए। तो वहां पे मैंने सर्च किया तो इस्कॉन भी है नामीबिया में, तो इसके लिए कुछ स्टेप्स नहीं उठाए जा सकते क्या?
देखिए, इस्कॉन भक्तों का प्रचार, उनका जो कुछ भी प्रयास है वो तो चल ही रहा है, लेकिन जब मान लो डॉक्टर है एक और मरीज है डेढ़ सौ, तो एक डॉक्टर क्या करेगा? उसी प्रकार से भक्त लोग तो वहाँ हैं, लेकिन पूरा देश ही जब पाप, उस पापाचार में लगा हुआ है तो प्रकृति तो उस प्रकार से फिर अपना प्रकोप दिखाएगी ही। भक्त लोग अपना प्रयास करते रहते हैं, लेकिन फिर सामान्य जनों को भी उस प्रकार से धर्मपरायण होना पड़ेगा। भक्त लोग तो अभी भी रहेंगे, लेकिन कलयुग का प्रभाव तो फिर भी बढ़ेगा, क्योंकि अधिकांश लोग भक्ति नहीं कर रहे हैं। तो इस वजह से इस तरह हम अलग अलग देशों में देखेंगे कि प्रकृति उन्हें अनाज देना, बारिश देना, ये सब देना बंद कर देगी। और ये कलयुग के प्रभाव है, द्वादश स्कंद में और विस्तार से बताया गया है।
जी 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 thank
तो आपको फिर जाना चाहिए प्रीचिंग पे। आप जब प्रीचिंग पे जाएंगे तब कुछ होगा।
you.
<laughs>
जी प्रभु जी।
यस, रितु माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। अ, प्रभु जी, अ, मेरा प्रश्न ये था, जैसे आज इसमें आया और पहले भी सुनते हैं जैसे गीता में भी अ, दे, अ, देवलोक के बारे में, भगवान के प- परम धाम के बारे में भी, और साथ ही पितृलोक के बारे में। तो प्रभु जी इसमें मैं ये जानना चाह रही थी, जैसे कि व्यक्ति की जब अ, मृत्यु होती है तो उसके बाद अ, उसका जैसे हम अ, बताया जाता है कि जन्म लेना निश्चित है, मृत्यु के बाद जन्म तो निश्चित है। तो पितृलोक में कौन जाते हैं? हमारे पितृ जो हैं, क्या वो पितृलोक में हैं? तो ऐसा मुझे
तरह से जैसे आप एयरपोर्ट पे जाते हो, एयरपोर्ट से फ्लाइट पकड़ने के पहले एक लाउंज होता है। तो लाउंज में लोग बड़ा खाना पीना खाते हैं, बढ़िया वहां पर ड्रिंक्स पीते हैं, जूस पीते हैं और फिर अपनी फ्लाइट पकड़ते हैं।
जी।
इस तरह पितृलोक एक वेटिंग एरिया है, लेकिन वो है स्वर्ग जैसा ही, स्वर्ग जैसे ही उधर सुविधाएं हैं। तो इसीलिए कई जो ऐसे राजा जैसे अग्निद्र इच्छा कर रहे हैं कि हम पितृलोक में रहें, तो ऐसे कई जीवात्माओं की इच्छा होती है कि हम लाउंज में रहें, वहां पर जाएं। तो उसी तरह कई जीवात्मा पितृलोक में जाना चाहते हैं। अब पितृलोक में व्यक्ति दो अवस्थाओं में रहता है। एक तो उसका अगला जन्म जब तक निर्धारित होता है उसको वहां पर ट्रेनिंग मिलती है, एक तो वो संभावना है। दूसरी, अगर उसके बच्चे, पुत्र, पौत्र इत्यादि उसके लिए पिंडदान करते रहते हैं और उसकी अगली गति बड़ी भयानक होने वाली है, तो कुछ समय के लिए उसको पितृलोक में रहने दिया जाता है कि चलो तुम्हारे वंशज तुम्हारे लिए पिंडदान इत्यादि कर रहे हैं, तो तुम यहाँ पर कुछ समय तक भोग करो और उसके बाद तुम्हें हम सुअर बनाएंगे या कुत्ता बनाएंगे या जो भी बनाएंगे। तो ये भी एक संभावना होती है।
ठीक है प्रभु जी, थैंक यू प्रभु जी। प्रभु जी अ, इसके साथ प्लीज एक क्वेश्चन और है छोटा सा, वो एक और पूछना चाह रही थी आपसे, पूछ लूँ क्या?
हाँ बताइए।
जी। अ, जी प्रभु जी, अ, इसमें जैसे ना एक इसके बारे में जानना था मैंने, वो आज की क्लास से रिलेटेड तो नहीं है, तो इसके बारे में जैसे सुना था ब्रह्मवादी, शून्यवादी, निर्विशेषवादी और मायावादी, तो इनका अ, थोड़ा सा प्लीज एक्सप्लेन करके बता दीजिए मेरे को कैसे ये होंगे।
वादी, शून्यवादी अर्थात जो बोलते हैं सब कुछ शून्य है, भगवान का अस्तित्व भी शून्य है, हमारा अस्तित्व भी शून्य है। वो लोग आत्मा के अस्तित्व पे आ, विश्वास नहीं करते। और मायावादी अर्थात जो बोलते हैं सब कुछ एक है, तो एक है जीरो, एक है वन। मायावादी बोलते हैं सब कुछ एक है, भगवान भी हम भी सब एक ही है। फिर आते द्वैतवाद, टू, जीरो मतलब शून्यवाद, एक मतलब मायावाद, दो मतलब द्वैतवाद। द्वैतवाद मतलब भगवान भी हैं जीवात्मा भी हैं, लेकिन दोनों अलग अलग हैं। भगवान विभु हैं, बड़े हैं, वो सबके स्रोत हैं, और जीवात्मा अणु है, छोटी है। तो ये संक्षिप्त अंतर है। अब जो शून्यवादी होते हैं और मायावादी होते हैं, उनमें एक और कैटेगरी होती है ब्रह्मवादी। ब्रह्मवादी मतलब जो अभी तक उस स्तर पे आए नहीं है भक्ति के, लेकिन अगर भक्तों की संगति मिलेगी तो आ जाएंगे। तो अभी निराकारवादी हैं लेकिन वो साकारवादी हो जाएंगे। लेकिन मायावादी और शून्यवादी इतने अपने विचार में दृढ़ रहते हैं कि वो भक्तों की भी नहीं सुनते, इसलिए उनको पतित बताया गया है। वो नरकगामी होते हैं, अगर उनको भक्तों की कृपा ना मिले तो वो नरक में जाते हैं। ठीक है।
Thank you so much Prabhu ji. बढ़िया बताया।
अच्छा, मैं एक ये बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को कि कैसे प्रियव्रत महाराज ने कैसे खंड किया अलग-अलग पृथ्वी के जो मुख्य सात द्वीपों में कैसे उन्होंने बांटा। तो ये प्रियव्रत महाराज का रथ है जो सूर्य के पीछे पीछे वो चला रहे थे और उसके माध्यम से प्रकाश कर रहे थे, और ये रथ के पहियों से उन्होंने भूमि को सात खंडों में बांटा। तो सात समुद्र हो गए, और ये बीच में जो जगह दिख रही है आपको, ये सात द्वीप हो गए। तो अब ये कैसे हुए, ये इस तरह कुछ दिखते हैं। अच्छा, फोटो कहाँ है? हाँ, ये आपको दिख रहे हैं, ये जो सर्कल्स जैसे दिख रहे हैं, यहाँ पर अलग-अलग रिंग्स दिख रही हैं एक के बाद एक।
यस
प्रभु। यस प्रभु।
द्वीप है, ये बीच वाला जम्बू द्वीप है जहां हम लोग रहते हैं, और फिर ये अलग अलग द्वीप हैं। हमारे जम्बू द्वीप के आसपास समुद्र का ये नमक का सागर है, फिर अलग अलग सागर, मीठे पानी का सागर भी है, शुगर केन जूस का सागर है, शराब का सागर है,
ओ। हम्म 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 हम्म।
इस तरह अलग अलग सागर है। और ये जम्बू द्वीप है। अब ये जम्बू द्वीप, इसके बीच में सुमेरु पर्वत। अब ये जम्बू द्वीप के इस तरह नौ हिस्से किए, जो नौ पुत्र हुए, अभी अग्निध्र महाराज के नौ पुत्र होंगे, उनके नौ हिस्से। ये ये इलाव्रत वर्ष, और ये इसके नीचे हरिवर्ष, उसके किम पुरुष, और ये भारतवर्ष। तो ये भारतवर्ष में हम लोग यहाँ रहते हैं। तो अभी ये कैसे होता है, क्या होता है, हम लोग आगे विस्तार से पढ़ने वाले हैं। इसके ऊपर अभी प्रश्न नहीं पूछना, हम लोग इसको आगे पढ़ेंगे, नहीं तो पूरा वो एक सेशन अलग हो जाएगा। यस, परमेश्वरी माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपने मेरा माइंड रीड कर लिया और आपने अभी पिक्चर दिखा दी। क्वेश्चन मेरा यही था। <laughs> सो बट एक क्वेश्चन अभी जो सा माता जी ने पूछा uh, कि जो पितृलोक का, तो जो हर जीव है वो पितृलोक जाता ही जाता है?
ओके, नहीं, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। ये अलग अलग कर्मों के अनुसार ये बहुत इंटीग्रेट है। जैसे हम ये नहीं बोल सकते हर व्यक्ति स्वर्ग जाता है, जरूरी नहीं है। इसी तरह हर व्यक्ति पितृ जाता है, जरूरी नहीं है।
हम्म
किसी को तुरंत अगला शरीर मिल जाता है, कुछ समय बाद मिलता है, किसी को भगवत धाम मिल जाता है।
हम्म हम्म।
तो हर व्यक्ति की अलग अलग गति हो सकती है। ठीक है,
प्रभु जी ये थोड़ा सा ना अभी मेरे को पिक्चर क्लियर नहीं हुई है, तो आप ग्रुप में शेयर करेंगे या कोई लिंक शेयर करेंगे जहां से हम लोग देख सकें?
इसके ऊपर एक्चुअली पूरा प्रेजेंटेशन है। ये जब हम इस खंड पर आएंगे तो मैं एक एक चीज इसको विस्तार में समझाऊंगा।
जी
उसके पहले भी मैं शेयर कर सकता हूँ, लेकिन वो मैं विस्तार से, इसके ऊपर वीडियोस भी हैं, फोटोज भी हैं, सब कुछ है, तो हम इसको विस्तार से आगे।
जी
हाँ?
जी प्रभु जी, thank you so much Prabhu ji.
Asha Mata ji.
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी इसमें मुझे ये पितृलोक वाले में थोड़ा कंफ्यूजन था कि इसमें लाइन आई है कि वे वहां जब तक रह सकते हैं जब तक उन्हें वंशज उन्हें विष्णु प्रसाद भेंट करते हैं, किंतु पितृलोक के प्रत्येक जीव को पुण्य कर्मों के फलों के क्षय होने पर पृथ्वी पर वापस आना होता है। इट मीन्स प्रभु जी मतलब यदि श्राद्ध नहीं निकालते हैं उनके पुत्र तो उसी कारण उनको नीचे आना होता है।
हम्म। हाँ, उसके बाद उनको जो कर्म फलों के अनुसार मैंने बता रहा था कि जो भी योनि में जाना होगा उसमें वो जाएंगे। और एक साल में आप एक बार पिंडदान करते हैं और वो पितृलोक का एक दिन होता है। तो मान लीजिए आप साठ साल पिंडदान किए तो उनको दो महीने रहने के लिए मिलेगा वहां, दो महीने बाद उनको बाहर निकाल दिया जाएगा वहां से। अब कितनी पीढ़ी पिंडदान करती है, मान लो आप, आप आपके पिताजी के लिए करो, कितने दिन के लिए, कितने पूर्वजों के लिए पिंडदान, अभी कितने लोग पिंडदान करते हैं, नहीं करते हैं, तो उनको वहां से बाहर निकाल दिया जाता है।
तो प्रभु जी उसका कारण मेरे पुत्र ही हुआ।
हाँ,
वहां से निकालने का कारण उनका पुत्र ही हुआ।
पुत्र नहीं हुआ, वो स्वयं हुआ, क्योंकि वो ऐसे संस्कार दे के नहीं आया कि पुत्र पिंडदान करे, तो उसकी गलती है ना, इसलिए पितरों को बाहर निकाल दिया जाता है। भाई कोई बच्चा मांस भक्षण करता है, अवैध संग करता है, तो भी पितृलोक से पितरों को बाहर निकाल दिया जाता है। क्यों? क्योंकि पितरों से अपेक्षा की जाती है, तुम क्यों नहीं समझा के आए, तुम क्यों ट्रेनिंग दे के नहीं आए बच्चों को, तो ये तुम्हारी गलती, बाहर निकाल दिया जाता
ओके प्रभु।
है। <laughs> तो बच्चे की गलती तो है, लेकिन उससे ज्यादा गलती माता पिता की है, उन्होंने सिखाया नहीं, इसलिए उनको आज ये दिन देखना पड़ रहा है। ठीक है, हरी हरी, श्रील प्रभुपाद की जय। बाकी प्रश्न फिर कल लेंगे, अभी गुरु पूजा जाना है। लगभग कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ प्रश्न है। आप लोग लिख के रखिए, वैसे अगले दिन प्रश्न गायब हो जाते हैं, पता नहीं कहाँ। लिख के रखिए, कल फिर प्रश्न लेंगे। ठीक है, हरे कृष्ण। प्रभुपाद।
हरे कृष्ण।